दोस्तों अगर आपने अपने घर की छट पर गमले में जो है करेले लगा रखी हैं और करेले के छोटे फल इस तरह से पकने लगी हैं वो बड़े नहीं हो रहे हैं तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसके पीछे का जो रीजन है वो क्या होता है और कैसे आप इनसे बस सकते हैं ताकि आपको अपने करेले के पौधों से धेर सारे करेले मिलें तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आपको लाज तक देखना है नमसकार दोस्तों मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं टेरसेन गार्डनिंग यूटूब चैनल लेदि आप पहली बा जो कमेंट्स है उसमें बार-बार आता है कि सर मेरे करेले के पौधे के जो छोटे करेले हैं वो छोटे में ही पकने लगे हैं बड़े नहीं हो रहे हैं और उसका क्या कारण है उसे कैसे मैं दूर कर सकूँ तो देखिए छोटे जो करेले होते हैं जो की इस तरह से येलो हो ज जहाज से जो यह करेला है यह सूख जाएगा, इस तरह से सूख जाएगा और चहलड़ जाएग यह देखिए आप इसमें फूरी लगा हुआ है और इनकी जो बेल है उसे मैंने इस तरह से ऊपर फैलाया हुआ है creeper net की मदद से अब यहां पे जो मुझे कल जब मैंने इन करेलों की harvesting की यहां से हमने ढेर सारे करेले तोड़े उसका वीडियो चैनल पर पबलेस है आप देख सकते हैं जब मैंने यहां harvesting की तो कुछ मुझे इस तरह से करेले देखे तो मुझे पता चला कि हाँ यह वही problem है जिसके बारे में लोग comments कर रहे थे तो देखिए अब यह problem तो हमें पत पर जो करेले की बेल है इसमें दो तरह के फूल आएंगे पहला इस तरह से मेल फूल अब मेल फूल की पहचान क्या होती है देखिए इसके पीछे किसी भी तरह का करेला जैसा कुछ भी नहीं देखेगा बस एक डंडी दिखेगी और यह इस टेम से जुड़ी रहेगी तो य यहां पर होता है पॉलीनेशन आप देखिए फीमेल फूल अगर मैं जे खिला दिख जाए तो मैं आपको बिल्कुल दिखा देता हूं तो यहां पर थोड़ा सा मुझे एक फीमेल फूल दिख रहा है यह देखिए तो यह जो आप करेला देख रहे हैं इसमें यह यहां पर यह पूरा खिला नहीं है फूल मैं आपको दिखा देता हूं तो इस तरह से यह खिलेगा और अंदर यहां पर जब यहां पर पॉले ना के लगेंगे तो यह पॉलिनेट हो जाएगा और फिर यह जो करेला है हमारा यह करेला बड़ा होने लगेगा तो यह प्रोसेस जब पूर पर बैठे तो उसके पैर में क्या होते हैं इनके पॉलिन लग जाते हैं और फिर वह जैसे यह आकर इस पर बैठेगी तो वह पॉलिन यहां पर आ जाएंगे अब यह प्रोसेस अगर कह सकते हैं कि अपने आप ना हो तो आपको क्या करना है आपको जब भी आप अपने तरो फूला में जो है फिमेल फूल करेले में कैसे आ रहे हैं। जैसे आप देखिए ये फीमेल फूल को फूला है यहाँ पर तो इसमें आपको इस फूल के पॉले को इस फुल के उपर आफ टाला है। जो है, जो फल है करेले का, वो बड़ा होने लगेगा, जैसे आप देख रहे हैं, ये छोटा सा करेला है, ये बड़ा होने लगेगा, बड़ा होगा इस तरह इस से धीरे-दीरे बढ़ने लगेगा और दो दिन में ही आपको पता चल जाएगा कि आपका जो hand pollination है वो successful रहा की नहीं और फिर धीरे धीरे आपका करेला बड़ा होगा फिर जो जब ideal size में आ जाए जब आपको तोड़ना है तब आप उसे तोड़ लीजिए करेले के पौधे में बैसे तो hand pollination की जरूरत उतनी जादा नहीं होती मैं आपको मेरा experience share करता हूँ तो मैं इसमें hand pollination नहीं करता जितने भी आप ये करेले देख रहे हैं अभी यहाँ पर लगे हुए हैं ये सारे automatic मतलब की 100 परागन से हुए हैं इनमें खुद से ही या तो pollinators की मदद से हवा की मदद से जैसे भी हुआ है खुद से pollination हुआ है मैंने यहाँ पर hand pollination नहीं किया है क्योंकि देखिए कितने सारे करेले हैं एक एक में pollination कर पाना फूल में बहुत जादा difficulty मतलब difficult हो जाता है बहुत जादा कठिन है और long की कद्दू जैसे फूलों में मैं जरूर करता हूँ वहाँ पर मैं hand pollination करता हूँ लेकिन आपके करेले के जो फल है अगर खराब हो रहे हैं बहुत जादा है बिल्कुल भी आपको करेले नहीं मिल रहे हैं तो फिर आप ये method try कर सकते हैं आपको जरूर फाइदा होगा इसके अलाबा मैं आपको बता दूँ करेले के जो छोटे फल हैं इस तरह से पीले और पकने इसलिए भी लगते हैं कई बार हमारे करेले के पौदे बहुत छोटे grow bag में लगे होते हैं जैसे ये आप देख रहे हैं काफी बड़े grow bag हैं 24 बाई 24 इंच के ग्रो बैग हैं अगर आप इने बहुत छोटे grow bag में लगा रखेंगे तब भी फल बड़ा नहीं होगा क्योंकि उस समय उसमें nutrition की कमी होती है मतलब खाद नहीं होता है तो आप अगर छोटे grow bag में हैं तो अच्छी मातरा में खाद डालें कौन-कौन सी खाद डाल सकते हैं बर्मी कमपोज डाल सकते हैं गोबर की खाद डाल सकते हैं ये देखिए ये हमारी गोबर की खाद है पुरानी होनी चाहिए और ये दोनों खाद आपको मिल जाएंगी website organicbazar.net पर ये करेले के जो बीज हैं वो भी आपको मिल जाएंगे website organicvajar.net पर साथ में जो gardening related दूसरी चीज़े हैं ये grow bag और भी चीज़ें वो सारी चीज़ें आपको वहाँ मिलेंगी description में मैंने link दे रखी है आप चाहें तो वहाँ जाकर खरीद सकते हैं और अपने करेले आप जरूर लगाएं गर्मी में करेले कैसे होगाएं उसका complete video चैनल पर मैंने publish किया हुआ है आप उसे जाकर देख सकते हैं और I hope कि आपको जो man problem थी करेले के छोटे फल जो पीले होकर खराब हो रहे थे उसका कारण समझ में आ गया होगा और निवारण भी मैंने आपको इसी वीडियो में बता दिया है वीडियो अच्छा लगा हो तो like जरूर करें, share जरूर करें और इसी तरह कि अगर आपकी और कोई समस्या है gardening से related, पौधों से related, फल से related तो आप उन्हें comment section में जरूर लिखें मैं या तो वहाँ पर आपका answer दे दूँगा, या फिर उस से related में वीडियो बना कर upload कर दूँगा